Hello everyone and welcome to the Genique education. तो स्वागत है आपका वापस से 10 मिनट Concept Series के अंदर। लास्ट वाली सीरीज में, लास्ट वाले जो आपका इस सीरीज का लास्ट वाला वीडियो था उसमें मैंने आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी चीज के बारे में बताया था, that is about the brick. और इस पर्टिकुलर सेशन के अंदर मैं आपको बताऊंगा viscocity के बारे में, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ना सबसे ज्यादा जो कंफ्यूज होते हैं वो होते हैं viscocity की यूनिट फाइंड आउट करने में। viscocity मोस्ट ऑफ बच्चे जानते हैं। देखिए जैसा कि आपके पास सॉलिड्स के अंदर, देखिए सॉलिड अलग चीज और फ्लूइड अलग चीज है। सॉलिड के अंदर सिर्फ और सिर्फ आपकी सॉलिड बॉडीज आती हैं, लेकिन फ्लूइड के अंदर आपका लिक्विड और गैसेस दोनों ही कैटेगरी आपकी इंक्लूड होती है, ठीक है। और फ्लूइड क्या होता है ये सारी चीजों के लिए अगर आपको एक और पर्टिकुलर वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ठीक है। लेकिन और जैसे कि आपको नो स्लिप कंडीशन जिसकी मदद से हम लोग viscocity को समझते हैं, अगर उसकी भी रिक्वायरमेंट है तो भी आप लोग मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ताकि मैं उसके ऊपर भी एक टेन मिनट का एक कॉन्सेप्ट वीडियो बना सकूं, ठीक है। अब देखें इसमें सिंपली लिखा हुआ है that is the resistance against the motion of the fluid is called the viscosity. यानी कि जैसे कि आपने देखा होगा कि अगर किसी पानी की, जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग एक काम करते हैं, इस पानी की बॉटल को मैं ले लेता हूं। अब इस पानी की बॉटल में देख रहे होगे आप नीचे भी पानी है इस सॉलिड सरफेस के टच में और ऊपर भी पानी है। अगर मैं इसको इस तरीके से शेक करता हूं तो आप देख पाओगे कि नीचे वाला जो सरफेस, जो आपकी नीचे वाली जो आपकी लेयर है वो अभी तक टच से मस नहीं होती है, यानी कि अपनी जगह पर रहती है। तो उसको किसने रोक रखा है? उसको सॉलिड सरफेस ने रोक रखा है। हालांकि इसको हम लोग नो स्लिप कंडीशन कहते हैं, जिस कॉन्सेप्ट को मैं चाहोगे आप तो नेक्स्ट वीडियोज में बता दूंगा। तो जब आपके पास में जैसे एक लेयर की ये एक लिक्विड की लेयर है, मान लीजिए पानी की लेयर है, ये एक दूसरी पानी की लेयर है इसके ऊपर। अब बहुत ज्यादा इनके बीच में गैप कम होता है, इसलिए वो हमें लेयर का डिस्टेंस हमें अलग अलग लेयर दिखाई नहीं देती, बट इनके बीच में लेयर्स बनती है, पानी के ऊपर लेयर्स बनती हुई चली जाती हैं, ठीक है। तो पानी की जो लेयर्स होती हैं वो आपस में एक दूसरे के चलने का यानी कि मूवमेंट का या मोशन का विरोध करती हैं, और इस विरोध को, इस रेजिस्टेंस को ही हम लोग viscocity कहते हैं। यानी कि resistance against the motion in the fluid is called the viscosity, ठीक है। अब ये जो viscocity है इसको जब हम लोग कैलकुलेट करते हैं तो इसके लिए, या फिर इसको हम लोग फॉर्मूला डिजाइन ड्राइव करते हैं तो उसके लिए हम लोग न्यूटन्स लॉ ऑफ viscocity का हम लोग फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है न्यूटन्स लॉ ऑफ viscocity. तो according to the Newton's law of viscosity यहाँ पे लिखा हुआ है the shear stress between the adjacent layer, यानी कि जो आपके पास में पास पास की दो पानी की, लिक्विड की, गैस की जो लेयर्स हैं, ठीक है, is directly proportional to the, इनके बीच में जो आपका शियर स्ट्रेस होता है वो आपका शियर स्ट्रेस क्यों? क्योंकि शियर स्ट्रेस का मतलब क्या होता है, दो लेयर्स के बीच में टेंजेंशियल मोशन को ही, मोशन के अगेंस्ट जो रेजिस्टेंस क्रिएट हो रहा है उसको हम लोग शियर स्ट्रेस कहते हैं, ठीक है। तो दो आपके पास में जो लेयर्स होती हैं एडजेसेंट, उनके बीच में जो शियर स्ट्रेस जनरेट हो रहा है, यानी कि जो रेजिस्टेंस जनरेट हो रहा है, वो आपका वो आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है रेट ऑफ शियर स्ट्रेन के। किसके होता है? वो रेट ऑफ शियर स्ट्रेन के बराबर होता है। <clears throat> शियर स्ट्रेन का मतलब in the case of fluid क्या होता है? शियर स्ट्रेन का, स्ट्रेन का मतलब क्या होता है? चेंज इन लेंथ।
सेम ऐसे ही फ्लूइड के अंदर भी मतलब तो वही है चेंज इन लेंथ। कैसे, जैसे कोई फ्लूइड था वो पहले इतने हिस्से में था, अब वो आ, क्या होता है फैल के आपका फ्लूइड यहाँ से यहाँ चला गया, तो इसका मतलब <clears throat> पहले मान लीजिए यहाँ पे तो इतने में था, वो फैल के थोड़ा इतना हो गया, तो यही आपका क्या है चेंज इन लेंथ, यानी कि यही आपका शियर स्ट्रेन हो गया, ठीक है। तो <clears throat> आगे मैंने इसको एक्सप्लेन करके भी दिखा रखा है कि आपके पास में ये जो वैल्यू है शियर स्ट्रेस की, आप देख सकते हो इसको यहाँ पे लिखा भी हुआ है that shear stress की जो वैल्यू आपको दिखाई दे रही है that is equals to d theta upon d t. अब बोलोगे sir d theta upon d t क्या चीज है, तो ये अगर आपको सीखना है या आपको अगर समझना है तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, मैं आपको नो स्लिप कंडीशन बताऊंगा। यहाँ पे लिखा हुआ है no slip condition, from the no slip condition से आपके पास में d theta upon d, d theta upon d t है क्या एक्चुअली में, ये है आपके पास में रेट ऑफ शियर स्ट्रेन। क्या है, रेट ऑफ शियर स्ट्रेन हम लोग बोलते हैं d theta upon d t को, ठीक है। और सर ये क्या है d u upon d y, तो ये आपका है वेलोसिटी ग्रेडियंट। क्या चीज है, this is the velocity gradient. तो अगर आपको ये दोनों के बारे में समझना है या फिर सिंपली भाषा में बताऊं तो इंपॉर्टेंट होता है नो स्लिप कंडीशन समझना। जैसे मैंने अभी बॉटल से जो एग्जांपल दिया था वो नो स्लिप कंडीशन का एग्जांपल था। अगर आपको नो स्लिप कंडीशन को समझना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं डेफिनेटली इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो आपके पास इस न्यूटन्स लॉ ऑफ viscocity के अकॉर्डिंग ये आपके पास रिलेशन बनता है। अब इसमें क्या होता है, आप इस डी थीटा, जब आप इस प्रोपोर्शनल का निशान हटा दो तो आप एक कांस्टेंट लगा देते हो, म्यू मैंने यहाँ पे कांस्टेंट लगा दिया है। और फिर मैंने आगे क्या लिखा, और आगे जाके आप देखोगे तो मैंने डी थीटा की जगह पर d u upon d y लिख दिया। वो मैंने कैसे लिखा, मैंने साइड में लिख रखा है, जो भी साइड में मैंने चीजें लिखी है वो मैंने हेल्प के लिए लिखी है। नो स्लिप कंडीशन से d theta upon d t जो है d u upon d y के बराबर होता है। अब कैसे होता है वो मैं आपको नेक्स्ट किसी वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। अभी फिलहाल हमारा मेन मुद्दा यहाँ पे viscocity को समझना है, ना कि उसके बहुत डेप्थ में जाना, ठीक है। देखिए अब जहां से सीधे सीधे क्वेश्चन बन जाते हैं पहले उनको हम लोग समझते हैं। अब देखिए <clears throat> इस जगह से अगर मैं म्यू निकालना चाहूं तो क्या आएगा, tau upon d u upon d y आ जाएगा। इस जगह पे आपके पास म्यू क्या है, म्यू is the mu क्या है आपके पास में, ये डायनेमिक viscocity ग्रेडियंट होता है। क्या होता है ये आपका डायनेमिक viscocity ग्रेडियंट, ठीक है। अब इस जगह पर सेम ऐसे ही हम लोग, ये तो था डायनेमिक viscocity का फॉर्मूला निकालने का तरीका। अब अगर काइनेमेटिक viscocity निकाले तो उसका एक, एक एम्पेरिकल फॉर्मूला है, that is mu upon rho. Mu क्या है आपके पास में, डायनेमिक viscocity, और रो क्या है आपके पास में, density of the fluid. Density आप जानते हो डेंसिटी क्या होती है, that is the mass upon volume, और इसकी यूनिट क्या होती है, केजी पर मीटर क्यूब होती है। <clears throat> अब देखें मेन इस जगह पे जो पॉइंट मेरा आज के सेशन में समझाने का है वो है यूनिट ऑफ the viscocity. यहाँ पे सबसे ज्यादा बच्चे कंफ्यूज होते हैं, ध्यान से समझिएगा, मैं एक एक करके समझाता हूँ। देखिए सबसे पहले आपके सामने यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि जो डायनेमिक viscocity है वो आप, उसका फॉर्मूला क्या है आपके पास में, that formula is dynamic viscosity का है mu equals to tau upon d u upon d y. अब टॉ क्या है, tau is the shear stress या सिंपली स्ट्रेस। अब देखो साइड में मैंने सारी चीजों का एक्सप्लेन किया है। स्ट्रेस क्या होता है आपके पास, फोर्स अपॉन एरिया होता है, जिसका यूनिट, फोर्स की यूनिट न्यूटन और एरिया की आपके पास मीटर स्क्वायर हो जाती है, <clears throat> ठीक है।
फिर उसके बाद डी क्या होता है, ये वेलोसिटी है एक तरीके से, तो वेलोसिटी क्या होती है मीटर पर सेकंड। डी वाई क्या है, डिस्टेंस है, इसकी यूनिट होती है आपकी मीटर। मैं सारी की सारी यूनिट्स को मैंने इस फॉर्मूले में पुट कर दिया और मेरे पास में देख सकते हैं आप टॉ की जगह मैंने लिखा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, डी की लगा मीटर पर सेकंड और डी वाई की जगह लिख दिया मैंने मीटर। तो ये सारी बातें समझ में आ गई आपको। उसके बाद में आप देखेंगे इसमें मीटर से मीटर आपका कैंसिल हो गया, वन अपॉन सेकंड आ रहा है, तो finally value newton upon metre square into second बनी। और आप लोग ये भी जानते हो कि न्यूटन अपॉन मीटर स्क्वायर को हम लोग पास्कल कहते हैं, ठीक है। तो इसको क्या मैं डायरेक्टली लिख सकता हूँ, that is newton per metre square की जगह मैंने पास्कल लिख दिया, तो यहाँ पे वैल्यू आपकी पास्कल इंटू सेकंड अब हो चुकी है, ठीक है। ध्यान से पूरे को समझोगे तो एक बार में समझ में आ जाएगा। मैंने सिर्फ कुछ नहीं किया, इस बेसिक जो आपका ये वाला जो फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले के अंदर मैंने टॉ के, टॉ की यूनिट, डी यू की यूनिट, डी वाई की सारी सारी यूनिट को मैंने पुट कर दिया। पुट करने के बाद में फाइनली आपके पास में जो वैल्यू आ गई है वो आपके सामने पास्कल इंटू सेकंड निकल करके आ गई है। अब बात ये आती है इसकी एमकेएस यूनिट क्या होगी, इसकी सीजीएस यूनिट होगी, कैसे निकालेंगे। देखिए अभी रिसेंटली हमने निकाला एक formula newton upon metre square into second, ठीक है, ये मैंने अभी रिसेंटली निकाला फॉर्मूला। अब इस फॉर्मूले के अंदर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो F इक्वल्स टू क्या होता है, एम ए, ये आप जानते हो न्यूटन सेकंड लॉ होता है, न्यूटन लॉ ऑफ मोशन का सेकंड लॉ होता है F equals to M A. M क्या है मास और ए क्या है acceleration due to the gravity, या एम ए क्या है एक्सेलरेशन है। अब इस जगह पे अगर इसकी यूनिट में निकालूं तो एफ फोर्स की यूनिट क्या होती है न्यूटन, मास की केजी और एक्सेलरेशन की मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो इस वैल्यू दोनों की दोनों वैल्यूज को अगर मैं ध्यान से देखिए इस फॉर्मूले में पुट करता हूं, इस वाले फॉर्मूले में mu equals to newton per metre square into second, तो न्यूटन की जगह पर मैंने पुट कर दिया KG into metre per second square, और यहाँ पे ऑलरेडी ये मीटर स्क्वायर और ये सेकंड तो है ही आपका। तो जब इस वैल्यू को पुट करोगे तो KG into metre per second square और नीचे देखो मीटर स्क्वायर नीचे है ऑलरेडी और साथ में सेकंड है। यहां से मैं क्या करूंगा, देखिए एक बार ध्यान से आप लोग, एक सेकंड से एक सेकंड कैंसिल हुआ, एक मीटर से एक मीटर कैंसिल हुआ, फाइनली वैल्यू बनी आपकी KG upon metre into second. क्या बनी, KG upon metre into second. और एक और अच्छी चीज आपको बता देता हूं, अगर आप इसको याद करने की ट्रिक में से पूछोगे तो मैं इसकी ट्रिक भी आपको एम के एस ही बताऊंगा। कैसे बताऊंगा, देखो एम के एस, मैं कुछ इसको ट्राइंगल फॉर्म में बनाता हूं और नीचे लिखता हूं एम, ऊपर लिखता हूं के और ये लिखता हूं एस। इसका मतलब ये होता है ऊपर आपका के रहेगा और नीचे आपके एम और एस रहेंगे, यानी कि मीटर, मीटर उसके बाद ऊपर रहेगा केजी और नीचे रहेगा सेकंड। तो ये आपका याद करने की ट्रिक है। अब इसका साथ साथ मैं आपको इसकी सीजीएस यूनिट भी बता देता हूँ। <clears throat> तो इसकी जो सीजीएस यूनिट है वो कैसे आएगी भाई, तो सिंपल निकालने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। जो आपके एमकेएस यूनिट आई है उसी में आप केजी की जगह पर आपने ग्राम कर दिया, <clears throat> metre की जगह पे आपने सेंटीमीटर कर दिया और सेकंड को आपने सेकंड छोड़ दिया। लेकिन कंफ्यूजन यहां से शुरू होती है। बहुत सारे बच्चे ये नहीं समझ पाते हैं कि सर पॉइज क्या होता है, स्ट्रोक क्या होता है, ठीक है। तो देखो एक बार मैंने लिखा कि जो एक पास्कल इंटू सेकंड था, क्योंकि मैंने लिखा इस जगह पे जो आपके पास में जो वैल्यू थी one pascal into second, pascal into second का मतलब ये जो मैंने अभी ऊपर बताया आपको newton per metre square into second, इसको कन्वर्ट करने में जो एक पास्कल इंटू सेकंड है वो आपका ten gram per centimetre into second के बराबर हो जाता है, ठीक है।
अब इसी को अगर हम लोग समझें तो मैंने भी बताया आपको कि ग्राम पर सेंटीमीटर इंटू सेकंड को हम लोग बोलते हैं पॉइज, ये आपको याद रखना है। ये आपके पास डायनेमिक viscocity की सीजीएस यूनिट होती है। कोई डायनेमिक viscocity की सीजीएस यूनिट पूछे तो एक तो वो हो सकती है आपके पास centimetre, gram पर सेंटीमीटर इंटू सेकंड, या उसको डायरेक्टली आप पॉइज कह सकते हो। अब ये ब-, ये बात भी समझिए कि एक पास्कल इंटू सेकंड जो है वो टेन पॉइज के बराबर होता है। मतलब भाई एक पास्कल इंटू सेकंड आपका ten gram per centimetre into second के बराबर हुआ, लेकिन gram into gram upon centimetre into second को हम लोग बोलते हैं पॉइज। तो इस टेन के साथ में इसको हटा करके आप पॉइज लिख दीजिए, तो वैल्यू आ जाएगी। अब बात ये आती है भाई क्या इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ कि वन पॉइज इक्वल्स टू ये टेन नीचे चला जाएगा, तो टेन को मैं चाहूँ तो टेन की पावर माइनस वन इनवर्स में लिख सकता हूँ, तो फाइनली आपके पास में ये यूनिट निकल करके आ जाएगी। ठीक है, समझ में आपको आ गया होगा। अब ये यूनिट थी किसकी, अबाउट द डायनेमिक viscocity. तो ऐसे ही सीजीएस यूनिट भी होती है, तो सॉरी काइनेमेटिक viscocity की भी यूनिट होती है। तो काइनेमेटिक viscocity का फॉर्मूला बताया था आपको, that was the mu upon rho, mu upon rho बताया था। इसमें आप म्यू की वैल्यू तो same newton upon metre into metre square into second, ये अभी निकाली थी हमने डायनेमिक viscocity की, और डेंसिटी की होती है केजी पर मीटर क्यूब। सेम ऐसी वापस से F equals to M A, तो न्यूटन की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, KG into metre per second square. क्यों? क्योंकि मास की यूनिट होती है केजी, एक्सेलरेशन की होती है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। यहाँ पे पुट करेंगे ये वैल्यू आएगी, कट पिट के आपके पास जो फाइनल वैल्यू बनेगी उसको आप देख सकते हो बनेगी मीटर स्क्वायर पर सेकंड। आप काट पिट के देख लेना इसको आराम से, मीटर स्क्वायर पर सेकंड आएगी। ये तो इसकी एमकेएस यूनिट हो गई, और सेंटीमीटर स्क्वायर अपॉन सेकंड ये इसकी सीजीएस यूनिट हो गई, मतलब मीटर को सिर्फ आपने सेंटीमीटर में बदल दिया। अब यहाँ पर भी सेम कहानी, जैसे उसकी सीजीएस यूनिट में gram upon centimetre to second को हम लोग पॉइज बोला करते थे, सेम यहाँ पे भी आपके पास आप सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड को आप लोग बोलते हो वन स्ट्रोक। क्या बोलते हो, वन स्ट्रोक। और अगर मैं यहाँ पे इसको मीटर स्क्वायर पर सेकंड की फॉर्म में देखूं तो आपके पास में जैसे सेंटीमीटर स्क्वायर है, अगर इसको मुझे मीटर स्क्वायर में बदलना है तो मुझे अगर देखो सेंटीमीटर को मीटर में बदलना होता तो मैं सौ से डिवाइड करता, अगर मुझे सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में बदलना है तो मुझे सौ के स्क्वायर का क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। डिवाइड का मतलब सौ के स्क्वायर का, सौ का स्क्वायर कितना हुआ, वन के पीछे चार जीरो। अगर इसको इनवर्स की फॉर्म में लिखूंगा तो ten to power minus four हो जाएगा। इस वजह से यहाँ पे लिखा हुआ है कि one stroke equals to ten to power minus four metre square per second. तो भाई ये आज का आपका डिस्कशन था जिसके बारे में मैंने आपको दस सेकंड में बताने की कोशिश की, सॉरी दस मिनट में आपको ये समझाने की कोशिश करता हूँ कोई एक इजी से इजी टॉपिक और टफ से टफ टॉपिक को कितने आसानी से समझा जा सकता है। ठीक है, मेरे हिसाब से आपको ये वाला जो पॉइंट है, ये जो डिस्कशन है वो बहुत ही बढ़िया से समझ में आया होगा। अगर नहीं आया तो भी मुझे बताइएगा। ठीक है, और इसके अलावा अगर आप मेरे साथ इसी तरीके के कॉन्सेप्ट को पढ़ना चाहते हैं, बहुत ही डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, तो आप लोग जेनिक लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। साथ ही साथ आप लोग अगर एक ऐसे कोर्स की रिक्वायरमेंट है कि आपको जिसमें सारी चीजें एकदम फुलफिल हो जाएं, non tech technical test series, MCQ, practice question, hand written notes, PDFs या टीचर के साथ में आपका इंटरेक्शन, तो आप निर्माण बैच ज्वाइन कर सकते हैं। ये आपका सिर्फ थ्री थाउजेंड रुपीज का है और इसकी वैलिडिटी वन ईयर है। साथ ही साथ इसमें आपको अगर आप लोग सिविल टेन कूपन कोड लगाते हो तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट और मिल जाता है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज का मिल जाता है। साथ ही साथ आप लोग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि इस चैनल पे हम लोग ज्यादा से ज्यादा अपडेट देते हैं आपको about the civil engineering as well as for the other branches like mechanical, electrical, electronics, instrumentation सभी के बारे में, ठीक है। और आप लोगों को यहाँ पे डेली सेशंस होते हैं, लाइव सेशंस होते हैं, जिनको आप यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। और अगर आपको सेशन अच्छे लगते हैं तो आप हमारे पेड कोर्सेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं वापस से एक टेन मिनट सीरीज कॉन्सेप्ट के साथ में। तब तक के लिए आप सभी का शुक्रिया। Thank you so much and take care.